आवाज़ सुनकर ही लगा ना कितने करारे और मज़ेदार ये बने हैं। तो नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ सिंधी आलू कचालू की रेसिपी, जो कि आप एज अ स्टार्टर या फिर साइड डिश या फिर चाट की तरह भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू कचालू लिए हैं। कचालू जिसे अरबी भी कहा जाता है, गुइयाँ कहा जाता है। यहाँ छोटे साइज़ की अरबी थी तो मैंने इसे ना दो सीटी लगाकर उबाल लिया है और उबालते समय इसमें हमने नमक डाल देना है और मेक श्योर आप ना इसमें उसको बहुत ज़्यादा बॉयल ना करें, ओवर बॉयल ना करें। तो सबसे पहले इसे हमें छील लेना है। मेरे घर में आलू कचालू एक साथ खाए जाते हैं। आप चाहें तो सिर्फ कचालू बना सकते हैं या सिर्फ आलू भी इस तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये रेडी है। इसे मैं दो तरीके से बनाऊंगी, एक जो ऑथेंटिक सिंधी तरीका है और एक जो मेरे घर में यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो आलू है ना इसे इस तरीके के थोड़े मोटे-मोटे टुकड़ों में हमें काट लेना है। तो एक मीडियम साइज़ का आलू को ना मैंने चार टुकड़ों में काट लिया है। तो बस ये कट करके रेडी है। और आज फ्राइंग के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ AGARO का Honeycomb फ्राइंग पैन, जो कि स्टेनलेस स्टील से बना है, काफ़ी हैवी वेट है और इसका जो Honeycomb पैटर्न है ना, इसकी वजह से इसमें इवन हीटिंग होती है। तो इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए इस तरीके से ऑयल ले लिया है। ऑयल या मीडियम हॉट है तो इस तरीके से ना डायरेक्टली ये बॉईल किया हुआ अरबी इसमें डाल देंगे, साथ ही आलू भी डाल देंगे और इसे ना हल्का सुनहरा कलर आने तक हम पकाएंगे। बीच में एक दो बार इस तरीके से आप चला लीजिएगा जब तक कि अच्छी ये सुनहरी ना हो जाए। तब तक हम एक मसाला रेडी करेंगे। तो मैंने स्वाद के अनुसार नमक लिया है, तीखी वाली लाल मिर्चें हैं, काफ़ी सारा धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला या फिर आमचूर ले लें। अच्छे से मिक्स करके ये जो स्पाइस मिक्स है ना, इसे हम काफ़ी सारी तली हुई सब्जियों में यूज़ करते हैं, तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ देखिए हमारी जो अरबी यानी काल आलू कचालू है ना, वो भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, हल्का सुनहरा कलर इन पे आ गया है। तो बस इस स्टेज पे इसे हम निकाल लेंगे। इसे निकाल के ना हल्का सा ठंडा हम होने देंगे। तो देखिए इस तरीके से जब ये हल्के से हाथ लगाने लायक ठंडी हो जाए तब आप क्या कीजिएगा, एक अरबी लें, इस तरीके की फ्लैट कटोरी हो उसका इस्तेमाल कर लें, या फिर हम लोग तो इसी तरीके से ना हाथ से इसको इस तरीके से दबा लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से। तो इसी तरीके से हमें अपनी जो सारी अरबी है वो फ्लैट कर लेनी है और आलू को भी इसी तरीके से देखिए कर लेना है। तो बस ये रेडी है। इसे ना ये ऑथेंटिक तरीका है, इसमें डबल फ्राई किया जाता है। तो एक बार जब हाफ फ्राई हो जाएंगी उसे प्रेस करें, उस तरीके उसके बाद एकदम करारी और सुनहरी होने तक इस तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। तो सेकंड फ्राई बहुत जल्दी हो जाता है, तो सेकंड फ्राई आपको हाई फ्लेम पे करना है। और जो सेकंड मेथड है ना, उसमें क्या करना है, डायरेक्ट जो उबली हुई अरबी है ना उसे देखिए इस तरीके से आप हाथों में फ्लैट कर ले और इसे आपने डायरेक्ट फ्राई करना है, यानी ये सिंगल फ्राई होती हैं। तो आपको जो भी तरीका पसंद आए आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे घर में मोस्टली ये सिंगल फ्राई ही बनती हैं, बट इसमें ना टाइम फ्राइंग में थोड़ा ज़्यादा आपको लगेगा। तो बस इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है, इसे छेड़ना बिल्कुल नहीं है। जब ये इस तरीके से कलर चेंज कर लेना उसके बाद ही आप इसे पलटें, नहीं तो क्या होगा आप पलटेंगे ना तो ये तेल में बिखर जाएंगी। तो ये देखिए ये भी बिल्कुल बढ़िया सुनहरी हो गई हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं।
तो देखिए हमारी दोनों तरह की सिंगल फ्राइड और डबल फ्राइड दोनों अरबी रेडी है। आप दोनों में से कोई भी तरीका यूज़ कर सकते हैं और दोनों ही बहुत अच्छी बनती हैं। ये देखिए मैं आपको आवाज़ सुनाती हूँ, दोनों ही इक्वली एकदम क्रिस्पी रहती हैं, बट जो डबल फ्राइड वाली है ना ये थोड़ी ज़्यादा देर तक क्रिस्पी रहती हैं। तो आपको जो तरीका पसंद आए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो मसाला हमने बनाया था ना वो मसाला इसमें अच्छे से मतलब जेनरस आपको डालना है, क्योंकि अभी तक ना इसमें सिर्फ सॉल्ट का ही फ्लेवर है जो हमने उबालते टाइम डाला था। अच्छी तरह दोनों तरफ पलट के हमने मसाला डाल दिया है। पैन में सिर्फ एक चम्मच तेल छोड़ देना है ताकि मसाला कुक हो जाए। उसके बाद इसे ना एकदम मीडियम फ्लेम पे हल्का सा इसको आप सौते कर लीजिएगा ताकि जो मसाला हमने डाला है ना वो कच्चा ना रहे। तो बस तैयार हो गई आपके आलू कचालू फ्राई या अरबी टूक, आलू टूक, कुछ भी आप इसको नाम दे सकते हैं। धनिया पत्ता से गार्निश करके गर्मा गर्म सर्व करें। ये देखिए ये आप ऐसे ही खाएंगे ना, मतलब आप खाते चले जाएंगे, इतनी टेस्टी होती है। हम लोगों में जैसे दाल चावल के साथ भी सर्व किया जाता है, या मेरे ससुराल में ना तो इसको पुलाव के साथ खाया जाता है। पुलाव आलू कचालू हमारे घर बनते हैं और मुझे पर्सनली चाट बना के खाना बहुत पसंद है इसकी। तो आप इसको चाट की तरह भी बना सकते हैं। ऊपर से दही, चटनी, मसाले वगैरह डाल दीजिएगा। ट्रस्ट मी बहुत क्विक एंड बहुत ही टेस्टी सा ये बन करके रेडी हो जाएगा। तो आशा करती हूँ दोस्तों आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। तो अगर आपने आज तक ये नहीं बनाया है ना, एक बार इसे बनाकर ज़रूर खाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसे लगी। मेरे को तो पर्सनली ये चाट बहुत पसंद आती है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जल्दी ही मिलूंगी एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।